हेलो फ्रेंट नमस्कार मैं आप सभी का स्वागत करता हूं तो देखे यह वीडियो आपको बहुत ज्यादा इंपरणन्ट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हुए अपको एक एप्लिकेसं लिखतें हैं जैसे कि आपनी ज्याद कर रहे हैं या पॉष्ट कर रहे हैं देखेए यह कंप्लीट करना आपके लिए बहुत ही जरूरी है क्योंकि देखिए गार हैं कोई पर आपको प्र फैयदा मिल सके तो इस लिए सबसे जब्सेटा जरूल यह है क कि आपको अपनी graduation complete, जो भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, आपको वो complete करनी है, तभी आप railway में permanent duty करें, तभी आप railway में join करें, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जैसे आप joining के लिए जाएंगे, तो वहाँ पर आपको एक application लिखनी है, और application में आपको लिखना क्या है, आपको यह सब कुछ उसमें mention करना, जैसी आप mention करेंगे, तो आपको वहाँ पर extension मिल जाएगे, हो सकता है किसी भी division में आपको 2-3 दिन वहाँ पर उनके सामत करनी पड़े, कुछ भी करना पड़े, लेकिन आपको extension मिल जाएगे, क्योंकि extension लेने वाले बहुती कम चात्र होते हैं, जादे जादे 2-3 परशंट चात्र होंगे, जो extension लेंगे, फिर आपको extension बहुती आसानी से मिल जाएगी, जादे दिक्कत आपको extension में होने वाली नहीं है, तो आप अपनी पहले पढ़ाई पूरी करना है, तब बाद में आपको ये गुरुबडी जोइन करना है, पहले आप extension लिखर के अपनी पढ़ाई को complete करेंगे, इसके बाद में देखिए जिन्होंने पढ़ाई complete कर रखी है, और बीच में CGL वेगरा के, जो भी state exam, कोई भी exam आता है, फिर आप उसकी तयारी करना चाहते हैं, तो बीच में भी आप 6 महीने, 3 महीने की आराम से छुटियां ले सक सकते हो, आप आसानी से वो भी आपको मिल जाएगी, बस आपको इसी तरह से करना होगा, आपको एक application लिखनी होगी, जिस भी division में आपका selection हुआ होगा, जो भी section आपको मिला होगा, वहाँ पर आपको एक application देनी है, तो फिर आपको आसानी से वहाँ पर study leave मिल जाते है, तो जॉनिंग पर ही लेनी पड़ेगी, जॉनिंग से पहले लेनी पड़ेगी, आप extension lip कभी भी ले सकते हैं, और देखें, अब मैं आपको बता दूँ क्या आपको uniform जो आपकी dress है, रेन पर गुरूब लीगी, जो ड्रेस है, वो आपको पहले ही बनवानी पड़ेगी, या फिर आप जॉनिंग कर लेंगे, तब बनवानी पड़ेगी, तो देखें, मैं आपको बता दूँ, आपकी जॉनिंग हो जाएगी, तो आप जॉनिंग करना, आराम से duty करना, कोई दिक्कत नहीं है, जब आपकी salary आजाएगी, तो देखें, जैसी आपकी salary में dress के पैसे लगकर के जाएगे, तब आपको dress बनवानी है, फिर आपको dress पहनना अनवार हो जाएगा, आपको dress नहीं duty करनी होगी, लेकिन जब तक आपके पैसे लगकर नहीं आते हैं dress के, जब तक आपको railway की तरफ से dress नहीं मिलती है, तब तक आप बना dress के duty कर सकते हैं, यहीं बात थी कि आपको कोई भी और भी कोई डाउट हो तो आप कमेंटर में पोच सकते हैं, यह उस पर भी आपको वीडियो बना के बता दूगा, आपका कोई भी डाउट होगा, वो डाउट केलियर हो जाएगा, तो इस भी नमब से तना है, एगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को तो थेंग्यू दानवाज जाहिन जावारत